अब जब किसी को आप बारह मिलियन डॉलर कमा के दे रहे हो तो वो उसका भी तो दिल करेगा ना। जब मैंने स्टार्ट किया था तो मुझे पागल कहा जाता था, मुझे बहुत कुछ कहा जाता था कि भाई तुमने नौकरी नहीं करनी, तुम ये क्या कर रहे हो, लैपटॉप खोल के बैठे हो, क्या ये। एक टीम मेंबर को मैंने ढाई लाख भेजा है, एक को मैंने सात लाख भेजा है, तो ये वो लोग हैं बड़े अच्छे लेवल पे हैं। पाकिस्तान में तो बिल्कुल उसके बारे में कोई अभी भी इनफैक्ट हम लोग शोर मचा रहे हैं तो लोगों को पता चलना शुरू हुआ है।
तो पाकिस्तान में बैठकर इतना ग्रो कर लिया है कि अब तो गोरे आपके पास काम कर रहे हैं, इसके पीछे क्या रीज़न है?
अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पाकिस्तान के बेस्ट copywriter का अवार्ड दिया गया अभी रिसेंटली, और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ था।
Digital pakistan की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अकमल और आप देख रहे हैं Digital Pakistan. आज आपकी मुलाकात करवाने आया हूं मुल्तान के Shahzad Khan से, जो कि इंजीनियरिंग की डिग्री करते हैं लेकिन उसके बाद जॉब ना मिलने की वजह से copywriting वर्क सीखते हैं और ये वर्क जो है पाकिस्तान में नहीं सीखते बल्कि फ़ॉरेन कंट्रीज से सीखते हैं और पाकिस्तान में बैठ के सीखते हैं। खुद को इस हद तक ग्रो कर लेते हैं कि बारह मिलियन डॉलर का रेवेन्यू जनरेट करते हैं और फिर जिनसे काम सीखा था वही इनके पास आकर जॉब करते हैं, यानी कि जिनकी बिल्ली उनको ही म्याऊं म्याऊं। मज़ीद इनकी जो कहानियाँ हैं, इनकी तफसीलात है, इन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम जी। और आपने जो भी चीज़ें मेंशन की हैं उनके बारे में डिटेल में ये बताना चाहूँगा कि मैंने दो हज़ार सत्रह में स्टार्ट किया था as a copywriter online, और वहाँ से लेके अब तक का जो पाँच साल का सफ़र है इसमें बहुत ट्रायल और ट्रिबुलेशन के थ्रू मुझे गुजरना पड़ा। और अल्हम्दुलिल्लाह after completing that these five years तो मैंने बारह मिलियन डॉलर्स की सेल्स जनरेट की और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पाकिस्तान के बेस्ट copywriter का अवार्ड दिया गया अभी रिसेंटली, और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ था। और ये बस अल्लाह का करम है जी कि अल्लाह ने हमारी जो भी हमने एफर्ट्स किए हैं ओवर these years उसका फल दिया।
अच्छा Shahzad भाई, ये बात तो फॉर्मल है कि जॉब के बाद, ये बात तो फॉर्मल है कि इंजीनियरिंग की जॉब नहीं मिली तो ऑनलाइन अर्निंग सीख ली, लेकिन फॉरेनर से सीखी, इसमें क्या रीज़न थी?
अच्छा, जब मैंने स्टार्ट की थी, copywriter हूँ मैं बाय the way, मैं जब copywriting मैंने स्टार्ट की तो पाकिस्तान में तो बिल्कुल उसके बारे में कोई अभी भी इनफैक्ट हम लोग शोर मचा रहे हैं तो लोगों को पता चलना शुरू हुआ है। तो लोगों को उस टाइम पता नहीं था दो हज़ार सत्रह में, तो तब हम लोगों को बाहर के लोगों से ही सीखना पड़ा चूँकि वहाँ मार्केट मैच्योर थी, तो उनसे सीखा, उसको इम्प्लीमेंट किया, अल्हम्दुलिल्लाह मल्टीपल एट फिगर्स में गए और उसके बाद उनको भी सपोर्ट किया, सेल्स जनरेट की, फिर पाकिस्तान में इसके बारे में अवेयरनेस लानी शुरू की हमने।
तो पाकिस्तान में बैठकर इतना ग्रो कर लिया है कि अब तो गोरे आपके पास काम कर रहे हैं, इसके पीछे क्या रीज़न है?
अच्छा, इसमें यह है कि चूँकि copywriting हम लोग करते हैं तो it is natives के लिए, ज़्यादातर नेटिव लोग करते हैं जो कि अंग्रेज़ी जिनकी अपनी ज़बान होती है।
तो जब हम लोगों ने मैंने स्टूडेंट्स को सिखाना शुरू किया तो मैंने देखा कि एक गैप है कि स्टूडेंट्स को एक्स्ट्रा सपोर्ट चाहिए होती है कि अंग्रेज़ी में उनकी आसानी हो, उनकी पोर्टफोलियोज अच्छे मार्क हों। तो हमारे एक एक्सपर्ट हैं, he is based in the UK, हमने उनको ऑन बोर्ड किया और वो फिर हमारे स्टूडेंट्स को फीडबैक, असाइनमेंट्स और इन चीज़ों पे हेल्प कर रहे होते हैं ताकि स्टूडेंट ज़्यादा एक्सेल कर सके आगे।
अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपने यहाँ पे कहा कि उन लोगों के लिए है जिनकी इंग्लिश बेहतर होती है, इंग्लिश ज़ुबान होती है, तो हमारे जो देखने वाले हैं अगर इंग्लिश नहीं बेहतर तो सीख सकते हैं?
अच्छा, इसमें ये एक कैवियाट है कि अंग्रेज़ी आपकी अच्छी होनी चाहिए। अगर आप copywriter बनना चाहते हो तो अंग्रेज़ी इस, इसके लिए बड़ी कंपलसरी है। अगर आपकी अंग्रेज़ी अच्छी नहीं है तो इस स्किल में आपको, चूँकि हमने गोरों के लिए काम करना होता है, उनके लिए लिखना होता है, तो वो फिर कॉम्बिनेशन से ही बैठता नहीं है। तो अंग्रेज़ी बहुत ज़रूरी है, जिसकी नहीं है वो इम्प्रूव करे, किताबें पढ़े, और जब उसको लगे कि एक सर्टन लेवल पे है तब वो इसको एक्सप्लोर कर सकता
मुझे ये बताएं कि इंजीनियरिंग की, उसके बाद ऑनलाइन अर्निंग की तरफ आ गए, जो दोस्त थे, रिश्तेदार थे, क्योंकि हमारा मुआशरा है चुप नहीं बैठता, उनका क्या रिएक्शन था?
है। जब मैंने स्टार्ट किया था तो मुझे पागल कहा जाता था, मुझे बहुत कुछ कहा जाता था कि भाई तुमने नौकरी नहीं करनी, तुम ये क्या कर रहे हो, लैपटॉप खोल के बैठे हो, क्या है ये, काम पे तवज्जो दो। और तब बड़ा डिसहार्ट होता था, यार इनको पता नहीं है मैं जो करना चाह रहा हूँ उनको। मैं इवन औरों की प्रोफाइल, तब मेरी प्रोफाइल तो नहीं होती थी, मैं तो शुरू कर रहा था, तो मैं औरों की दिखाता था भाई देखो इसने एक मिलियन डॉलर किया हुआ यार, मैं भी कर सकता हूँ इतना। तो उनको कन्विंस करने की कोशिश करता था, लेकिन एट द सेम टाइम मुझे सपोर्ट करने वाले भी बहुत थे, मेरे दोस्त, मेरी फैमिली, इन लोगों ने मुझे बेइंतहा सपोर्ट किया था और इन्हीं की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह फिर कुछ करने के काबिल हुए।
मुझे ये बताएं कि 12 मिलियन डॉलर का रेवेन्यू अपने कस्टमर्स के लिए जनरेट कर चुके हैं, लेकिन इसमें ये पॉइंट है कि क्या पहले दिन इतना कर लिया था? क्योंकि हमारे पाकिस्तान में बड़ी मिथ है कि पैसे कितने मिलेंगे, अर्निंग कितनी होगी।
अच्छा, इसमें यह है कि 12 मिलियन डॉलर्स जो भी रेवेन्यू जनरेट किया है, copywriter को जज इस बेस पे किया जाता है कि वो कितना रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। तो मैंने अपनी जो भी कॉपी लिखी उससे जो मेरे क्लाइंट्स को इम्पैक्ट आया वो 12 मिलियन डॉलर्स का था। अब जब किसी को आप 12 मिलियन डॉलर कमा के दे रहे हो तो वो उसका भी तो दिल करेगा ना कि ये बंदा मुझे रिटेंशन ला के दे रहा है, कन्वर्जन कन्वर्जन रेट्स ला के दे रहा है, तो मैं वो भी फिर आपको उस तरह से अपनी टीम का हिस्सा समझते हैं और फिर आपको उसी हिसाब से फिर पे करते हैं।
खुद काम सीखा, 12 मिलियन डॉलर तक का रेवेन्यू जनरेट कर लिया है और मज़ीद कर रहे हैं, लोगों को भी सिखा रहे हैं।
अच्छा, मैंने 2020 में कम्युनिटी स्टार्ट की थी The Laptop Living के नाम से। तो उस टाइम जब मुझे एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत पड़ी, जब मैं खुद copywriting में अच्छा हो गया तो मुझे टीम मेंबर्स हायर करने थे। मैं पाकिस्तानी मार्केट में गया, यहाँ पे किसी को पता ही नहीं था copywriting क्या होती है, वो कंटेंट और कॉपी को मिक्स करते थे। तब I had to figure this out कि लोगों को बताना पड़ेगा, लोगों को समझाना पड़ेगा copywriting, बिजनेसेस को इनफैक्ट पाकिस्तान में समझाना पड़ेगा कि copywriting बड़ी ज़रूरी है बिजनेस के लिए। तो तब मैंने ये स्टार्ट किया था 2020 में The Laptop Living को, और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा ग्रो कर चुके हैं।
अच्छा, मुझे ये बताएं कि हमारे जो देखने वाले हैं उनके माइंड में भी मिथ लाजमी होगी कि कॉपीराइट और content writing के एक ही चीज़ है।
नहीं, ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। content writing का मकसद होता है इन्फॉर्म करना, कि अगर आप five ways to make money online का कोई आर्टिकल है तो वो इन्फॉर्म कर रहा है, आपको आगाह कर रहा है उस चीज़ से।
और अगर किसी से एक्शन ड्राइव कराना है, कोई सेल जनरेट करानी है, कोई ऐड लिखवाना है, कोई डिस्क्रिप्शन लिखवानी है, तो वो फिर copywriter का काम होता है। हमारा काम है एक्शन ड्राइव करवाना।
जो पाकिस्तानी है, काम सीखना चाहते हैं, आपके साथ अटैच होना चाहते हैं, कैसे अटैच होंगे, क्या तरीक़ेकार है?
अच्छा, इसमें मैंने यूट्यूब चैनल बना रखा है, उस पर बीस एक हज़ार माशाल्लाह से सब्सक्राइबर्स भी हो गए हैं। तो ये सब वो सीखने वाले लोग हैं। आप उस यूट्यूब पे The Laptop Living सर्च कीजिएगा, वहाँ पे आपको मेरी वीडियोस मिलेगी, उनको एक्सप्लोर करें और वहाँ से फिर आप अपनी जर्नी को स्टार्ट कर सकते हो। आप अपने पोर्टफोलियो बनाओ, क्लाइंट्स को सर्विसेज ऑफर करने की कोशिश करो और once you crack the code, और फिर मेरे साथ अगर किसी ने ज्वाइन करना है, मेरी टीम को ज्वाइन करना है, तो मैं वैसे बड़े एक्सपर्ट्स हायर करता होता हूँ। मेरे माशाल्लाह टीम मेंबर्स, एक टीम मेंबर को मैंने ढाई लाख भेजा है, एक को मैंने सात लाख भेजा है। तो ये वो लोग हैं बड़े अच्छे लेवल पे हैं। तो आप अच्छे लेवल पे once if you are there तो मुझे तो ज़रूरत होती है, हम लोग हायर कर लेते होते हैं। और जहाँ तक बात है सीखने की, तो अगर आपने सीखना है तो लैपटॉप लिविंग पे आएँ, बेशक मुझे मैसेज कर दें, मेरी Shahzad Khan के नाम से फेसबुक प्रोफाइल है, मुझे मेंशन कर दें, मुझे मैसेज कर दें, मेरी टीम को मैसेज कर दें, आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा।
लोग पाकिस्तानी पैसों में सीख कर डॉलर्स में कमाते हैं, आपने तो डॉलर्स में सीखा है, कितने डॉलर्स में सीखा था?
मैंने जी कम अज़ कम बीस से पच्चीस हज़ार डॉलर्स लगाए हैं ख़ुद सीखने पे copywriting को, क्योंकि ये ऐसी स्किल है जो बड़ी पाकिस्तान में तो नहीं थी, तो अभी कोई मास्टर माइंड्स होते हैं उनमें हमें जाना पड़ता है, पंद्रह सौ डॉलर महीने के वो लेते हैं। फिर कुछ मेरे कोच हैं अभी, उनको मैंने पाँच हज़ार डॉलर्स में हम हमारा मुझे सिखा रहे हैं। तो ये हमें इनसे सीखना पड़ता है, हाई लेवल पे जाना पड़ता है, आपकी इनकम की सीलिंग हो जाती है। फॉर इंस्टेंस मैं पाँच हज़ार दस हज़ार पे फिक्स हो गया हूँ, मेरे से ऊपर नहीं जाया जा रहा, तो मुझे कोच की ज़रूरत होगी। मैं उस कोच से कहूँगा कि यार मुझे आगे लेके जाओ। तो इस वजह से फिर हम लोगों को ये चालीस पचास लाख जो मैंने लगाया, ये अपनी लर्निंग पे खुद लगाया।
अच्छा, जो हमारे देखने वाले हैं, पाकिस्तान में तो पहले इतनी महंगाई है, राशन बड़ी मुश्किल से पूरा हो रहा है, तो ये 40-50 लाख कहाँ से लाएंगे अगर ये सीखना चाहें तो?
अच्छा, इसका ये तरीक़ाकार है कि रिसोर्सेज यूट्यूब पे मौजूद हैं जो आपके पास। देखो, या तो आप किसी चीज़ पे पैसे लगा के अपना जो टाइम स्पेन है वो शॉर्ट कर लो, या आप अपना टाइम लगा के उसको सीख लो, तो ये आपकी मर्ज़ी होती है। अगर आपके पास टाइम है, बिस्मिल्लाह यूट्यूब से आप सीख लें, लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप उसको अपने लर्निंग कर्व को कम करना चाहते हो, तो फिर हम हम बैठे हैं ना, हमसे आके सीख लो, पेज पे मैसेज कर दो, मुझे मैसेज कर दो, हम बैठे हैं।
अच्छा, अगर आपसे सीखे तो फिर उसकी क्या फीस है?
अच्छा, फ़ीस तो इस तरह से मैं नहीं आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन इसमें ये होता है कि आपके पास मल्टीपल टीयर्स होते हैं, मुख्तलिफ़ तरह से हर बंदे की अपनी लेवल ऑफ कमिटमेंट है, डिवोशन है, कोई ज़्यादा सीखना चाहता है, कोई कम सीखना चाहता है, कोई फ्री सीखना चाहता है, तो हर किसी में से राब्ता कर लीजिए बेशक, तो वहाँ से आपको बता दिया जाएगा फर्दर।
जी बिल्कुल नाज़रीन, आपने Shahzad Khan की कहानी जानी कि जो 12 मिलियन डॉलर का रेवेन्यू जनरेट कर चुके हैं। पहले इंजीनियरिंग की, उसके बाद जॉब नहीं मिली तो फॉरेनर से ऑनलाइन अर्निंग सीखी और उसके बाद फॉरेनर्स को ही अपनी जॉब पे रख लिया, यानी कि जिनकी बिल्ली उन्हीं को म्याऊं म्याऊं। अगर आप भी सीखना चाहते हैं, पैसों से सीखना चाहते हैं, फ्री सीखना चाहते हैं, तो Shahzad Khan से इनके सोशल मीडिया अकाउंट्स पर आप राब्ता कर सकते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद अकमल को दीजिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान।